आज की खवर बहुत बड़ी है, मेरे साथ युवा साती हैं संदीप आरिये, इन्होंने बरष्टा चार खतम करने पर एक रिसर्च की है, छे साल तक रिसर्च की है और इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि हरियाना से पूरे देश वर्षे बरष्टा चार खतम कैसे हो सकता है, किन मेरे नाम संदीप आरिये है, मैंने डिफेंस स्टडी से, मैं पास आउट हूँ, परस मैं जब गवर्मेंट कोलीज में था, उसी समय से मैं हमारे सरों से कोशन करता रहता था, कि भई सर जी अपने देश में इतनी गरीबी क्यों है, चाहिना है, वो कहीं नी सोनन चास में आज तक कानून मने है, आज तक जितनी भी आपने कानून देखे है, वो सिर्फ उक अपने जो नौर्मन इनसान है, जो झनता है, सिर्फ उनके लिए है, जो नो कर सार बड़े लोगों के लिए नहीं है, नहीं कानून उनके लिए दो कोई कानून है जितने MLS जितने ही पूरे देश के हैं इनके लिए क्या कानून है कोई कानून ने कानून इनके हिसाब से चलता है जो आम जनता है वो पीसरी है बिलकुल आज आप कहीं देख लो जूपगी जोपडिया है अरे कितनी साल हो गया मैं जाद हुए बात करें थे कि हमारे दो फसल होते हैं पिछले आज 9-10 साल होगी इस सरकार को यह कहती थी हम आएंगे तो परस्राजार खतम कर देंगे जे देखो मेरी तो कोई सरकार नहीं है जे मैंने साड़े 6 वर्स हां गोर्मेंट कॉलिज डी एन कॉलिज इसार गोर्मेंट कॉलिज इसार इसार फिर मैं गया एमडी उनिवर एक अफ़ता वारा मैंने सिर्फ किताबों से मैं तो पूछता सा जाके बही मुझे ऐसी किताबें वहां के हर किसी स्टाफ ने मेरी इतनी मदद करी है यह वहां से मैंने वह की उसके बाद मैं गया गुरुज जमिश्वर उनिश्टी सार वहां से मैंने इतनी किताबें करफ सन्का क्या जान करें लिए अपडेट साजयां रहो दर्सकों से अगर 당히 सोदलागू कर दिजाए वहां हमारे दести में हम आपको वह पिताए पैसे कोई कम यह न ही में लेकिन करफ सिर्फ कि कुछ औहीं नी रहा हुँ उसके बाद क्रफ सवी हो जाए हिर आमारे देश सब चाल को सबी कर दिया और ये तो सभी एक पिंदी के लोटे हैं आज में पहले कांगर्व कैसे करो गे मतलग क्या पार्मुला रिसर्च में निकला क्या है सर वो तो मैं आपको 11 तारिक को बताऊंगा 11 जनवरी 2023 2024 पंजाबी ववन सेक्टर 14 मैंने बहुत सी उनुश्टी में रहां कुछ दिन कुछ दिन मैं पंजाब उनुश्टी चंदीगड में रहां वो निकले आप बताओ कि कैसे खत्म हो रहा है कहां कहां बरश्टाचर कैसे कैस कानून नहीं बना सकते कानून मना करते हैं अंग्रेज बनाते हैं जो भी आंपे जैसे साइमन कमिसन थोप दिया या जो भी थोप या जैसे इस राज्य में अफिम वाई जाएगी कि यह उनकी सरकार थी उन्होंने कानून थोप आज कै आज तो मुझे ऐसा लग रहा है कि अ जनता ने भी देखा होगा यह लड़वा देते हैं और यह खुद एक एक है मैं मनलब आप गरीव एक्तियों देखो यार उनिस सो संताली से में हमाजाद हुए थे आज गरीव के गरीव जोफडियों में है अगर उनको जोफडियों से घर में लेकर आना है आप कभी भी दे है कबड़ी में लगा लो यह कोई भी राजगराना कि यह जिसके है और देश सेवा के लिए किसान का बेटा अच्छा आए यह बते तो सारे जानते हैं कि सब कौन क्या कर रहा है करफसन से बताओ करफसन की जो रिसर्च है क्या क्या पॉइंट आपने रिसर्च में निखंग कर रहा है करफसन करते हैं जो मोड़े लेवल के दिकारी छोटे से छोटा दिकारी और मोटा से मोटा राजणे थाये यह मैं कहता हूँ 11 जनवरी को मेरी रिसर्च लागू होने के बाद मैं आपको बता दूँगा कि पूरा देश इनको गाईगा अब यह रिसर्च लागू करो अगर देश को आगे बढ़ाना है आपने इस पे जो स्टडी पढ़ाई करते हैं यह टोपिक था क्या आपका टोपिक न मलब यह होता है हम उसमें बैठते थे तो उसमें हम यही सिखाया जाता है कि पहले पहले देश अब नोजवान बारसभा है 1926 में बनी थी उसका भी यह जात पात सब साइड करो पहले हमारा देश इस करके जो मेरी सोध है मां आपको 11 तारिक को यह आपने अभी तक कहीं प्र प्रिमन होरलाजी को चिठी बेज़ रखी हैं सीम विंडो लगा रखी हैं उनके वाद सीम विंडो की जो फोटो स्टेट मैंने उनको दे रखी है आप कहते हो पंजाब का सीम उनका OSD है उनके घर के अंदर चंदीगड में उनको मैंने चिठी दे थी आठ दो दो जार तैइ इसको मैंने बगवत मान के SDO बराड़ है कोई SDO उनका हालेवी साइड साइद बराड़ी है उनको चिठी दे दी उसके बाद माननी उससे पहले मैं गये था मुख्यमंतरी मनोरला कैते भी बहुत शरीफ आदमी है बहुत बड़ी आदमी है उनको मैं मिलने गया तो उनका OSD बॉल अच्छार के लिए क्या नहीं किया कि आप बस्टाचार की बात करते हो ऊस्टी वोला यह नहीं सकते हैं मैं फिर वहाँ से आगा मेरा मिलने जान नहीं आप चेक कर आ ले ने में आठ दो 2023 सुभे सुभे की बात है और गोरा सा था अलगा सा गोरा रंका था और डाड़ी मुझे नहीं रखता था उनको भी चिठी बेज़ी हुई है आप मेरे बैग में रखी हुई है उसकी जो मैं चिठी बेज़ता हूं वो डाक में लिखा होता है और उन उनको नहीं मैं की विदायक हैवल राजगुंडू उनको चिठी बेज़ी हुई है मैंने उनको भी कहा था कि मुझे थोड़ा बोल लें तो आपकी रेली में कि आप मैं सोचा यह इतना पैसा अमर पर कैसे आएगा कि मैं इतना बड़ा प्रोग्राम करूं फिर भी मैंन करें तो जैसे आपको दे दूं तो उसमें तो आपका नाम हो जाएगा मेरा कहां से मैंने इतने 6.5 वर्स मेहनत करी अलग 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 रहा गर से दूर रहा अब मैं 11 जनवरी को मेरी सोथ लागु करवाना जाए तो इस रिसर्च में थोड़ा बहुत हो कुछ खलासा करो सब क草 से बड़ा करव सब्सक्राइब की सबसें तो बता हो ने सब्सक्राइब क्लेवल पर सबसें सब्सक्रार अब यह वर सब्सक्राइब है। जाई निक डॉपर साट व्र स्प्राटर पूछ ऑंगेन स्टाइख है जल्दी फूट जी इसका योई कारण है कि मेरी सोधोने बाद मैं कहते हूं कुई एक बंदा सिंगल बंदा कोई करप्शन नहीं लेगा अगर लेगा तो जिन्दगी में मतलब वह याद रखेगा कि मैंने किसी से ले लिया और वह पकड़े गया अब वह से पकड़े जाते हैं उनका क्या होता है समझोगता हो जाता है फिर वह नो करीप या जाइए टेकनिकल अनलाइन रहे गा एक ऐसा कानून बनवाओंगा उस कानून के तहत और वह पकड़ा गया तो ग्यारा जुनूरी को हिसार की पंजाबी दरमसाड़ा में संधी पारियाई जी बरस्टाचार खतम करने पर खुलासा करेंगे और आप मेरे साथ बने रहें ग्यारा जुनूरी को भी हम इनके साथ अपडेट रहेंगे आपका दोस्त करमपाल धन्यवाद धन्यवाद धन्यवा कर